तो आज है 15 मई और आज है मेरा बर्थडे। लेकिन जब से मैं मतलब समझ आई है बारिश, मेरे बर्थडे के दिन ज़रूर बारिश होगी। और आज भी पूरा अंधेरा छाया हुआ है, धूप बिल्कुल भी नहीं हुई है। और आज भी देखो ऐसा हुआ मॉर्निंग में तो मुझे ऐसे लगा कि ज़रूर बारिश आने वाली है और बारिश ज़रूर से होगी, क्योंकि मुझे याद आ रहा है जब मैं बांद्रा में थी तभी भी मेरे बर्थडे के दिन बारिश आती थी और जय इतना एक्साइटेड होते थे मुझे बाहर शाम को घुमाने लेके जाने के लिए, शाम को होटल में पार्टी देने के लिए, और नया ड्रेस वगैरह मैं पहनती थी और हम निकल पड़ते थे मोटरसाइकिल पे। अतिथि बहुत छोटी थी तभी और बारिश की वजह से पूरे भीग जाते थे। हर बर्थडे के दिन, हर 15 मई के दिन ऐसा ही होता था। और देखिए आज भी तो जैसे अंधेरा हुआ ना, वैसे मुझे मालूम पड़ गया कि हो आज तो बर्थडे वाला दिन है मेरा और आज होने वाली है बारिश, तो मज़े ही मज़े आएंगे। और गाइस है ना, बारिश के दिनों में बहुत अच्छा लगता है। कब कब बारिश गिरेगी, मैं शाम तक का वेट कर रही हूँ कि जल्दी से बारिश गिर जाए। देखिए फूलों की तो बहार आई है और जब इस पे पानी की बूंदें गिरेगी ना तो ये इतना सुंदर लगने वाला है। पूरा ना क्रिसमस ट्री पे पूरा वेल ऊपर तक गया है और ये बहुत ही सुंदर लगने वाला है जब इस पे बारिश गिरेगी। तो मैं वेट कर रही हूँ कब बारिश गिरे और कब आपके साथ शेयर करूँ।
हाय गाइस, काय कसं काय, बरं आहे ना? Good morning. तो आज है मेरा बर्थडे और बर्थडे के लिए मैं सिंपल सा ही घर में हूँ, तो घर में घर के तरीके से ही सिंपल सा ही राजस्थानी टाइप कुर्ती पहन लिया है मैंने और इयररिंग्स आपको पास से दिखाती हूँ। तो गाइस ये कान के मैंने पहने हैं इस तरह से, और राजस्थानी ड्रेस है, राजस्थानी लुक दिखाना था तो फिर मैंने सोचा कि मैं पहन लेती हूँ ये वाले झुमके। और थोड़ा सा मेकअप का सामान अगर पार्लर से लाती ना तो मैं अच्छे से मेकअप कर सकती थी, पर गाइस मैंने कुछ भी नहीं लाया, कल मेरा गड़बड़ हो गया थोड़ा। तो ठीक है, बर्थडे है तो बर्थडे को एंजॉय करते हैं और क्या है ना। तो आप लोग मुझे विश कीजिएगा। ये मेरा सेकंड लॉकडाउन बर्थडे आ गया। फर्स्ट भी गए साल भी इसी तरह से लॉकडाउन में बर्थडे था, ये साल भी लॉकडाउन में बर्थडे है। तो चलिए नीचे मैं क्या क्या करती हूँ वो आपके साथ शेयर करती हूँ और बनाते हैं खाना और चलते हैं नीचे।
गाइस आज ना मुझे आईलाइनर लगाने को बहुत दिल कर रहा था। मुझे लग रहा था कि मैं आईलाइनर लगाऊं, अच्छे से रेडी हूँ। बाल धो लिए हैं और बाल पूरी तरह से गीले हैं। और ना ये देखिए मेरे दाग ना कम हो गए हैं, पर अब मैं इसमें ना वो ऑइंटमेंट लगाती हूँ ना तो मुझे ना मतलब स्किन बहुत पतली हो गई है ऑइंटमेंट लगा लगा के। तो 2-4 दिन में उसको ब्रेक दूंगी और ऑइंटमेंट नहीं लगाऊंगी। कितने दिन के बाद ना ऐसे झुमके पहने हैं मैंने, नहीं तो मैं ऑलवेज पार्लर पे अलग अलग स्टाइल के कान के बदलती रहती थी, है ना गाइस। तो चलिए नीचे चलते हैं, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, क्योंकि नीचे पूरा खाना मैं आपको शूट करके बताने वाली हूँ। चलते हैं चलते हैं नीचे, थोड़ी देर यहाँ पे पंखे के नीचे हवा खा लेती हूँ और फिर चलती हूँ नीचे। पर गाइस इतनी ज़ोरों की भूख लगी है ना, कब तो खाना बनेगा, कब भगवान को भोग लगेगा और कब मैं खाऊंगी। तो एंटर हो रहे हैं किचन में अभी और लाइट्स ऑन। तो चलिए किचन में आ गए हैं और बनाते हैं सब्जी। तो सब्जी बनाते हैं, आटा सान लेते हैं और सब कुछ रेडी करके फिर मैं मिलती हूँ आपको। और गाइस आपको कैसे लग रहा है मेरे किचन में आके? <laughs> किचन को मुझे थोड़ा सा व्यवस्थित करना है पर कर नहीं पा रही हूँ। और नीचे आई मैं कब से, आप बोलोगे मैं कब से क्या करी थी। मैं नीचे आई, मुझे ना अतिथि के बैंक का पासबुक नहीं मिल रहा था, उसको पासबुक का नंबर चाहिए था, तो मैं कब से वो ढूंढ रही थी, इसलिए मुझे टाइम लग गया। तो चलिए पहले सब्जी बना लेते हैं और फिर मिलती हूँ आपसे मैं। तो देखिए मैंने किस तरह से सब्जी बनाती हूँ, मेरे साथ आप लोग भी उसी तरह से कीजिएगा अगर कभी बनाना हो तो।
जब तक ये मसाले के डब्बे में पूरी तरह से मसाले भरे ना हो ना तो खाना बनाने का मज़ा ही नहीं आता है। तो मैंने सारे मसाले फ्रिज में रखे थे, वो सब निकाल के इसमें भर दिए हैं। अब इसमें और गरम मसाले में मैं तेज़पत्ता और खड़े मसाले थोड़े रख दूंगी। एक साइड पे मैंने आलू को बॉईल कर लिया है। यहाँ पे मैंने पूरी का आटा सान लिया है, इसमें बहुत सारी हल्दी डाली है, जीरा डाला है और नमक डाला है। इस तरह से मुझे ना इसकी पूरी चाय के साथ बहुत अच्छी लगती है, तो मैंने थोड़ा सा खाने के लिए भी आटा सान लिया है और चाय के लिए भी मेरी थोड़ी बहुत पूरी हो ही जाएगी।
तो इस तरह से पूरा प्री प्लानिंग करके रख दे रही हूँ मैं। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ आलू की सब्जी। जी हाँ, मैं बनाने वाली थी भंडारे वाले आलू, तो फिर मैंने फ्रिज में देखा तो मेरे पास शिमला मिर्च भी है और मेरे पास तो टमाटर तो है ही नहीं। तो अब मैं क्या करूँ, मेरे पास आम थे तो मैंने थोड़ा सा वेरिएशन किया है भंडारे वाले आलू की सब्जी में अपनी ओर से। तो ऑनियन लिया है, जिसमें भंडारे वाले आलू में ऑनियन नहीं पड़ते होंगे क्योंकि वो भगवान का प्रसाद बनता है। पर <laughs> अब मैं सिर्फ ऐसे कैसे बनाऊं, तो मैंने टमाटर नहीं थे, उसके बदले मैंने ऑनियन ले लिया है, शिमला मिर्च ले लिया है, कड़ी पत्ता ले लिया है, आम ले लिए हैं और आलू को इस तरह से मैश कर लिए हैं। तो जी हाँ, जो भी चीज़ हम बनाएंगे भगवान को प्रसाद चढ़ाएंगे तो वो भगवान एक्सेप्ट कर ही लेते हैं। तो ये मेरे मॉडर्न टाइप के भंडारे वाले आलू मैं बनाने जा रही हूँ मेरे बर्थडे के दिन। तो चलिए बनाते हैं इसको। यहाँ कढ़ाई में मैंने ये ले लिया है तेल। तेल थोड़ा सा ज़्यादा ही लिया है। और कल मैं देखो ना मम्मी के यहाँ गई थी, मैं अच्छी वाली कढ़ाई पार्लर से लेके आती थी। पार्लर में मेरा किचन है, वहाँ पे मेरे अच्छे से अच्छे बर्तन रखे हुए हैं। पर अब क्या करूँ, मैं भूल गई। थोड़ा सा मेकअप का सामान भी निकाल लेती थी पार्लर से तो अच्छा होता था, पर लेजीपना में बैठी रही बैठी रही और शॉप अगर थोड़ा सा भी ओपन करते हैं तो पुलिस आ जाती है, इसलिए डर लगता है। तो चलिए आलू की सब्जी को बघार लेते हैं। इसमें जीरा डालते हैं, तो थोड़ा जीरा, थोड़ा सा हींग, मेरे तरीके से मैं बना रही हूँ गाइस। अब डालेंगे यहाँ से उठा के कड़ी पत्ता। <laughs> इसके बाद पड़ेगा ऑनियन। ऑनियन थोड़ा सा अच्छा हो जाए। थोड़े मैंने कच्चे ऑनियन बचा लिए हैं, उसका भी टेस्ट इसमें अच्छा आएगा, बाद में डालेंगे तो खाते वक्त थोड़ा सा क्रंच टेस्ट आ जाएगा। ऑनियन थोड़ा सा नरम हो गया है तो साथ में हम ये डाल देंगे शिमला मिर्च, तो ये भी थोड़ी सी नरम हो जाएगी।
थोड़ी देर इसको ढक के रख देते हैं, उसके बाद सारे मसाले पड़ेंगे। इसी स्टेज पे ना हम इसमें ये कच्ची आम डाल देंगे जो मैंने 2 काट के रखे हैं, ताकि ये भी थोड़ा अच्छे से चूर जाए। बस अब टाइम हो गया है सारे मसाले डालने का। और गाइस क्या है, ये भगवान के लिए मैं बना रही हूँ, भगवान को भोग लगाना है मुझे, पर इसमें ऑनियन और जिंजर गार्लिक नहीं डाल सकते थे, लेकिन अब क्या करें, मुझे जैसा पसंद है मेरे भगवान भी वैसा ही खाएंगे ना, इसलिए मैंने इस तरह से बनाया है। सबसे पहले इसमें डालेंगे हल्दी, फिर डालेंगे धनिया जीरा पाउडर, कुछ थोड़ा ज़्यादा ही डालेंगे हम। फिर डालेंगे इसमें ये लाल मिर्ची पाउडर जो कलर वाली है अच्छे से, जी हाँ, थोड़ा स्पाइसी बनाना है। फिर डालते हैं गरम मसाला और अब नमक डाल देंगे। सबसे पहले इसमें डालेंगे हल्दी, फिर डालेंगे धनिया जीरा पाउडर, कुछ थोड़ा ज़्यादा ही डालेंगे हम। फिर डालेंगे इसमें ये लाल मिर्ची पाउडर जो कलर वाली है अच्छे से, जी हाँ, थोड़ा स्पाइसी बनाना है। फिर डालते हैं गरम मसाला और अब नमक डाल देंगे। तो यम्मी यम्मी मसाला तो रेडी है। अब ये सारे आलू इसमें जाएंगे। इसे मैंने काटा नहीं है, सिर्फ हाथ से क्रश कर लिया है। इसे थोड़ा सा सेक लेंगे और इसके बाद अब इसमें पानी डालेंगे। ओहो, ये तो सूखा भी बहुत अच्छा लग रहा है देखने में और स्मेल में। तो गाइस अब इसमें पानी डाल के इसको, क्योंकि पूरी के साथ खाना है तो मुझे इतना सूखा नहीं चाहिए, मुझे थोड़ा सा रस वाला चाहिए, तो मैं इसको पानी से रस वाला बनाऊंगी। लेकिन देखने में ये बहुत यम्मी लग रहा है। थोड़ा सूखा सब्जी मैंने निकाल लिया है, कभी रोटी के अंदर भर के, फीलिंग भर के उसका परोठा बना के खाऊंगी। मैं इतनी पागल हूँ ना, कल सब्जी वाली के पास गई थी पर फिर भी मैंने उससे हरा धनिया नहीं लिया।
और यम्मी यम्मी मेरी सब्जी रेडी है, भंडारे वाले आलू मेरी स्टाइल के। <laughs> आप बोलिएगा भंडारे वाले आलू इस तरह से नहीं बनते हैं। हाँ जी, ये मेरी स्टाइल के भंडारे वाले आलू है। मैं इसका प्रसाद भगवान को चढ़ाने वाली हूँ, इसीलिए मैंने मेरी स्टाइल से बनाया है। गैस कीजिएगा गाइस, ये मैंने किस चीज़ की सब्जी बनाई है और कैसी लग रही है बताइएगा मुझे ज़रूर से। मेरी सब्जी देख के मेरा मन खुश है तो मेरे भगवान भी खुश होंगे, है ना। तो सब्जी बन गई है, आटा सान के मैंने फ्रिज में रख दिया था तो निकाल लेती हूँ। पूरी के लिए लोई बना लेती हूँ, छोटी छोटी पूरियाँ। तेल गरम हो गया है और जितनी खानी है उतनी ही बनाती हूँ, ज़्यादा नहीं बनाती हूँ। शाम के लिए भी थोड़ी बना लेती हूँ क्योंकि फिर वापस से कौन बनाएगा। तो शायद तो बस हो गई इतनी, ज़्यादा ही लग रही है मुझे तो। गाइस मुझे ना वो पूरी का जो मशीन मिलता है ना, फटाफट फटाफट दबा दिया, फटाफट फटाफट तल लो, वो वाला मशीन लेना है पूरी बनाने का, एकदम इजी पड़ता है उसमें। मम्मी क्या मतलब है वैसा, और वो अच्छा पड़ता है, वो मुझे लेना है, बहुत दिनों से मेरे विश लिस्ट में है कि मुझे लेना है, मुझे लेना है, तो लूँगी एक। ये तो 1-1.5 साल से तो लॉकडाउन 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 में ही हम मचे रहे ना, तो इसलिए पूरा ये हो गया। गाइस मेरा ना सर दुखने लगा। अतिथि का बैंक का पासबुक और ये चेकबुक दोनों नहीं मिल रहा है, पता नहीं कहाँ रख दिया है मैंने। अब ठीक से शांति से बैठ के एक दिन आराम से ढूंढती हूँ। तो ये देखिए, ऐसा पूरी बेलने में तकलीफ होती है ना, वो कैसा फटाफट बनी रहेगी, फटाक से दबाया के गोल पूरी बन जाती है।
गोल तो पूरी मेरी बनने से रही, हल्दी की वजह से इसका कलर इतना अच्छा आ रहा है ना गाइस के न पूछो बात।
तो इतनी पूरियाँ तो मैंने बना ली हैं, अब मैं पापड़ तल लेती हूँ। बर्थडे है तो प्रॉपर खाना खाना है मुझे अच्छे से। एक आम भगवान को आज पहला आम है मेरे घर में आया है, तो पहला आम मैं भगवान को चढ़ा देती हूँ। तो भगवान इस तरह से इसको पहले खा लेंगे, तो उसके बाद हम इसको काट के खाएंगे। और गाइस आम मैंने बहुत सालों से नहीं खाए हैं, तो आज भगवान को एक आम चढ़ा देते हैं और उसके बाद आम खाना मैं शुरू करूंगी, क्योंकि अतिथि को मैंने बोल दिया है वहाँ से आप आम लेके खाया करो, तो अतिथि खाने लगी है, तो मैंने सोचा मैं बर्थडे से आम खाना शुरू करती हूँ। और बोलिए गाइस, तो खाना मेरा रेडी है। पहले थाली परोस लेती हूँ, भगवान को भोग लगाती हूँ, फिर मिलती हूँ आपसे। ओके, अभी तो मुझे ऑनियन भी बरोबर काटना है, पर वो भगवान को नहीं रखूँगी। ऑनियन मैं अपने लिए बनाऊंगी, क्योंकि बोलते हैं ना अब ये कोरोना के टाइम में ना ऑनियन, कच्चा ऑनियन ज़रूर से खाना चाहिए। तो गाइस आप लोग भी इसी तरह से कच्चा ऑनियन खाया कीजिए। थाली लगा देती हूँ। तो सबसे पहले पापड़ जमा देती हूँ भगवान के लिए, और उसके बाद इसमें सब्जी ले लेती हूँ। सब्जी तो इतनी यमी लग रही है ना गाइस, दिखाती हूँ आपको। <laughs> थाली परोस के। ये क्या, भगवान को थाली तो लगाई है, भगवान तो सिर्फ प्यार के भूखे हैं, वो थोड़ी ना कुछ खाते हैं, वो तो सिर्फ अपने प्यार के भूखे हैं। पर आज अच्छा दिन है, मंदिर नहीं जा सकी, तो भगवान को भोग लगाना भी ज़रूरी है। और ऐसे भी कोई भी त्योहार रहता है, कुछ भी रहता है, तो भगवान को भोग लगाना ज़रूरी हो जाता है। तो थाली मैंने परोस दिया है भगवान का, तो चलिए भगवान को भोग लगा देती हूँ। तो आज मैंने ना भगवान जी को भी ठंडा पानी रखा है, गर्मी बहुत है ना गाइस, तो हमारी तरह भगवान जी भी ठंडा पानी पियेंगे। तो भगवान जी जल्दी से प्रसाद ग्रहण कीजिए। सॉरी, आपको भी बहुत भूख लगी होगी, मैंने लेट कर दिया, उसके लिए सॉरी। तो भगवान जी के खाने के बाद अभी अपना नंबर लगा है, तो आ जाइए आप लोग भी खाना खाने जल्दी से।
तो बर्थडे का खाना अच्छा देख के ना मुझे इतना अच्छा लग रहा है कि ना पूछो बात। और आज मेरा खाना ना पूरी तरह से एकदम फेवरेट बना है। तो गाइस आज का व्लॉग आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो ज़रूर से लाइक कीजिएगा, और ना अच्छा लगा हो तो डिसलाइक कर सकते हो, पर आप लोग अगर डिसलाइक करोगे तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा गाइस। तो जो भी करो सोच समझ के कीजिएगा, ओके। तो चलिए पहले खाना खा लेती हूँ और इस व्लॉग को यहीं पे एंड करती हूँ। मिलेंगे नेक्स्ट अच्छे वाले व्लॉग में। और अकेले ही बर्थडे मना लिया मैंने, क्या करूँ, कहाँ जाऊँ और किसको बुलाऊँ, तो सब लोग अपने अपने काम में बिज़ी है, तो अकेले ही बर्थडे मना लिया। पर मेरी इतनी बड़ी यूट्यूब फैमिली है, मुझे क्या ये है। मैंने अतिथि को बोला, अतिथि मेरा यूट्यूब चैनल ऑलवेज चलना चाहिए, क्योंकि मैं अपना तो सब कुछ यूट्यूब चैनल हो चुका है पूरा, उसमें कुछ भी झंझट नहीं है, सिर्फ वीडियोज़ ही डालने हैं। मेरा यूट्यूब चैनल ऑलवेज चलना चाहिए और मैं जितनी मेहनत करती हूँ उतनी मेहनत में आपने भी मुझे साथ देना चाहिए। तो ठीक है गाइस, मेरा व्लॉग अगर आपको अच्छा लगे तो ज़रूर से लाइक शेयर कमेंट्स कीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, शेयर भी कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। कल मैं मिलूँगी आपको, और ये वाला व्लॉग तो कल आएगा, हालांकि मेरा आज बर्थडे 15 मई को, अगले साल ज़रूर से याद कीजिएगा। जितने मेरे 16,700 सब्सक्राइबर है ना, उतने सबका मुझे बर्थडे विश आना चाहिए, ओके। इतना तो मेरा हक बनता है, मैं आपको बोल सकती हूँ कि आप लोग मुझे विश कीजिए। तो बाय बाय गाइस। और एक और बात, हाँ, अगर आपका कभी भी बर्थडे हो तो मुझे आप एक कमेंट्स में लिख के भेज दीजिए, ताकि मैं उस टाइम आपका बर्थडे का शाउट आउट कर दूंगी, मतलब मेरे वीडियो में वो इंक्लूड कर दूंगी, आपको हैप्पी बर्थडे कर दूंगी। अगर आपको ठीक लगे तो आप ज़रूर से मुझे कमेंट्स में लिख दीजिएगा कि आपका बर्थडे इस दिन है, तो मैं ज़रूर अपने व्लॉग में उसे इंक्लूड करूँगी, ओके। तो बाय बाय गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, बाय। हाय गाइस, आज का birthday vlog है, आज है मेरा बर्थडे, और आज का birthday vlog आप लोग ज़रूर से मेरे चैनल पे जाके चेकआउट कर लीजिएगा। खाना इतना टेस्टी बनाई हूँ ना, इसका रेसिपी मैं आपके साथ शेयर करी हूँ, तो ज़रूर से देखिएगा। और मम्मी के यहाँ की स्पेशल हल्दी वाली पूरी बनाई है मैंने, और आलू की रसे वाली सब्जी बनाई है, पापड़ बनाया है। तो आप मेरे चैनल पे जाके ज़रूर से चेकआउट कर लीजिएगा, मेरा birthday vlog आ चुका है गाइस।
पूरी सब्जी खाओ, प्रभु के गुण गाओ। <laughs> यम यम बनाएगा इस, यम यम।